वीडियो देखने वालों को नमस्ते। तो आज हम बात करेंगे china के बारे में। china जो है इस समय तीन बड़ी समस्याओं का सामना कर रहा है। कौन है वो तीन समस्याएं और क्या उसका असर हो सकता है, उसको समझने की कोशिश करेंगे। तो तीन समस्याएं जो हैं इस समय जिससे जूझ रहा है china, वो है बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव वाली, दूसरा रियल एस्टेट का क्राइसिस चल रहा है और तीसरा अब जो शुरू हो गया है वो है power crisis. तो ये तीन बड़ी समस्याएं जो हैं इस समय china में चल रही हैं। तो पहले अगर बात करें बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव की, तो ये china का वो प्रोजेक्ट है जिसमें वो कई देशों में इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स की फंडिंग कर रहा है और ये फंडिंग वो कर रहा है अपनी पब्लिक सेविंग से, यानी कि china की जो जनता है जिन्होंने बहुत अच्छा पैसा कमाया है, क्योंकि china की इकोनॉमिक ग्रोथ जो है काफ़ी शानदार रही है पिछले 10-20 सालों की, तो उनका जो एक्सेस पैसा है जो सेविंग में बैंक में आया और इसी को जो है बॉन्ड के रूप में china की सरकार ने ले लिया और ये जो है ये पैसा जो है अब दूसरे देशों में वो लगा रहे हैं। अब इस पर ये जो पैसा लगाया है दूसरे देशों में, उनसे रिटर्न जो है आ नहीं रहा है, तो ये एक समस्या है। अब एक और बड़ी समस्या इसके साथ सामने आई है कि यहाँ पे एक हैवी लेवल का करप्शन जो है चला है इस पूरे बीआरआई में। करप्शन ऐसा चला है कि जो दूसरे देश हैं या इनके खुद के लोग हैं, इन्होंने जो है इतना एक्सेस प्रॉफिट जो है झूठी कहानियाँ जो है वो सुनाई, वो सुना के प्रोजेक्ट अप्रूव कराए ताकि बड़ा सा काम हो वहाँ पे, उसमें सबका पैसा बने, वो सब हुआ। लेकिन जब आउटकम आया, जब उसका रिजल्ट आया तो वो नहीं आ रहा है। जैसे कि लगा दिया बड़ा सा पैसा किसी हाईवे बनाने में, बोला कि इतना टोल टैक्स आएगा, पर आ ही नहीं रहा कुछ। पोर्ट बना दिया, उसमें बोला इतना ट्रैफिक होगा, पर ट्रैफिक दस परसेंट भी नहीं आ रहा। तो ऐसी चीज़ें जो है उन्होंने बहुत करप्शन के लिए जो है बहुत ओवर एग्जैगरेट करके जो बताई थी, प्रोजेक्ट अप्रूवल किए गए जिस देश में किए गए वहाँ भी और china के लोगों की तरफ से दोनों भी। तो ये सब समस्याओं के कारण रिटर्न नहीं आ रहे हैं। अब जो है कई सारे देश जो है इस पर जो है फिर से रीनेगोशिएट करने की बात कर रहे हैं। कुछ देश जो है कह रहे हैं कि अब जो है कुछ प्रोजेक्ट जो है कैंसिल किए जाएं। तो अगर हम बात करें श्रीलंका में जो है इतना बड़ा जो पोर्ट बनाया गया, वहाँ पे जो है ट्रैफिक ही नहीं है कुछ, तो इसी चक्कर में जो है चाहे श्रीलंका जो है अब डेट ट्रैप में फंसा हुआ है। तो पैसा वहाँ से कुछ आ नहीं रहा, जितने सपने दिखाए गए थे श्रीलंका को वैसा कुछ यहाँ हो नहीं रहा है। यही हाल जो है मालदीव के भी होने लगे हैं, वहाँ पे भी जो है कुछ इनकम नहीं आई है। कुछ कारण जो है इसका कोरोना भी है, क्योंकि मालदीव जैसा देश जो है टूरिज़्म पर ही पूरी तरह से उसकी इकोनॉमी चलती है और टूरिज़्म कोरोना ने ख़राब कर दिया। तो यहाँ पे जो है ये सारे प्रोजेक्ट जो है वो फेल हो गए हैं और इसके कारण जो है कर्ज चुकाने का अब समय जब आया है तो पैसा नहीं है।
वैसा ही हाल जो है म्यांमार का है। तो म्यांमार ने भी जो है एक पोर्ट जो कि china के बीआरआई के तहत बन रहा था उसको कैंसिल कर दिया है कि अब हमें नहीं बनवाना, जाओ आप भाड़ में। तो ये चल रहा है। वैसा ही कुछ रेजिस्टेंस जो है अब नेपाल की तरफ से भी देखने को मिल रहा है। वहाँ भी जो है वो जो है हर बात में हाँ में हाँ जो अब तक मिला रहे थे अब नहीं कर रहे हैं और कई सारे प्रोजेक्ट जो है वो भी रोकने की बात कर रहे हैं। वैसा ही हाल जो है पाकिस्तान में हो रहा है। पाकिस्तान में का के ऊपर कर्जा इतना ज़्यादा हो चुका है, उसका जो है फॉरेक्स रिजर्व इतने बुरे हुए लेवल तक जा चुका है, तो वो खुद ही कर्ज मांगने में लगा हुआ है बार बार हर जगह से। तो यहाँ पे इतनी बुरी हालत हो रही है कि और फर्दर इन्वेस्टमेंट जो है पाकिस्तान में china के लिए जो है वो फ्लॉप ही होने जाना है। तो अब china ने भी जो है वहाँ पे बहुत सारी फंडिंग जो है वो रोक दी है, जो भी उनके यहाँ प्रोजेक्ट जो है सीपैक के तहत जो है चल रहे थे। तो यहाँ भी एक समस्या इधर आ रही है। अब इतनी एक समस्या तो ये है ही कि जो बड़ा सा इन्वेस्टमेंट कर दिया उसका अब रिटर्न नहीं आ रहा है। अब ये समस्या फिर भी झेली जा सकती है क्योंकि वो पब्लिक का पैसा है, china की आम जनता, तो उसको कैसे भी मैनेज किया जा सकता है, वो फॉरेन डेप्ट नहीं है। दूसरी समस्या इनके सामने वो खड़ी हो रही कि इनकी एक बड़ी कंपनी, real estate की सबसे बड़ी कंपनी Evergrande, वो अब 300 बिलियन डॉलर के कर्ज पे डिफ़ॉल्ट होने जा रही है। तो इस कंपनी ने बहुत सारे फैंसी बिजनेस किए real estate के अलावा भी, और वहाँ से जो है इनके रिटर्न नहीं बने और जो है real estate सेक्टर चल नहीं रहा है, प्रॉपर्टी अब बिक नहीं रही है। तो ये सारी चीज़ों के कारण जो है अब ये दिवालिया होने जा रहे हैं। तो ना सिर्फ ये अकेली कंपनी बल्कि कोई और भी कंपनियाँ जो है बहुत सारी जो है दिवालिया हो सकती हैं। अब इनके दिवालिया होने से क्या होगा, बैंकों का बहुत बड़ा लॉस होगा, और बैंकों का लॉस मतलब इकोनॉमी का लॉस। तो ऐसा कहा जा रहा है कि ये china का लीमन ब्रदर जैसा क्राइसिस हो सकता है जो कि 2008 में अमेरिका में हुआ था। अब इसको china कैसे मैनेज करता है वो देखने वाली बात है। मैनेज करने के लिए हो सकता है कि china की सरकार जो है इस कंपनी को बेल आउट करे या उसको और कर्जा दिला दे ताकि इस प्रेजेंट वाले कर्जे को मैनेज किया जा सके, तो वो देखना है। पर अभी एट प्रेजेंट जो है ये बड़ी समस्या यहाँ पे चल रही है। अब नई बहुत बड़ी समस्या ये आ रही है कि power crisis जो है यहाँ पे चल रहा है। तो china ने जिस तेज़ी के साथ जो है इकोनॉमिक ग्रोथ किया है उसकी कीमत जो है वो चुका रहा है। उसका एनवायरनमेंट डिग्रेडेशन इतने भयंकर लेवल पे हो चुका है कि वहाँ पे प्रदूषण का स्तर जो है बहुत ख़तरनाक है। लाखों लोग जो है प्रदूषण के कारण जो है वहाँ पे मर रहे हैं हर साल के, और अब क्योंकि वहाँ की आबादी भी नहीं बढ़ रही है तो ये चिंता वाली बात अब हो जाती है। तो china की सरकार ने जितने भी थर्मल पावर प्लांट थे, कोल पावर प्लांट थे, इन सबको जो है एक डेडलाइन दी थी कि इस पीरियड तक जो है आप अपना पॉल्यूशन वाले, एमिशन वाले जो भी नॉर्म्स हैं उनके लेवल के नीचे आइए, अगर आप नहीं आएंगे तो हम बंद कर देंगे। तो यहाँ पे कई ऐसे जो है थर्मल पावर प्लांट जो है उन्होंने बंद कर दिए। कोरोना के कारण चीज़ें जो है उस डेडलाइन को पूरा नहीं कर पाई, लेकिन सरकार एक्सटेंड नहीं कर रही है। तो उसके कारण जो है यहाँ पे एक बड़ा सा क्राइसिस है, क्योंकि अब सर्दी भी आने वाली है, विंटर आने वाला है, तो विंटर में जो है क्या होता है कि स्मॉग जो है वो बहुत बढ़ता है, तो china नहीं चाहता कि दुनिया जो है वो सब देखे, इसलिए वो प्रोएक्टिव एक्शन ले रहे हैं। भले ही power crisis हो रहा है, बिजली कटौती हो रही है, लेकिन वो जो है थर्मल पावर प्लांट जो है अब चलने नहीं दे रहे हैं। अब मज़े की बात यह है कि यहाँ china जो है खुद के देश में थर्मल पावर प्लांट बंद कर रहा है, लेकिन जितने भी दूसरे देशों में वो बिजली के प्रोजेक्ट चला रहा है वो सब थर्मल ही चला रहा है। मतलब अपने देश को साफ़ करना है और दूसरे सारे देशों में पॉल्यूशन करना है, तो वो पॉलिसी जो है ये भी इनकी ऐसी ही चल रही है। अब ये सारी चीज़ों का असर जो है ये हो रहा है कि china से जो है बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट जो है वो निकल रहा है और वो भारत की तरफ शिफ्ट हो रहा है। तो अगर हम पिछले एक साल का देखें तो एक साल में जो है china के शेयर बाज़ार में लगभग जो है काफ़ी अच्छी गिरावट हुई है। तो तीस हज़ार से गिर के जो है अभी चौबीस हज़ार के लेवल पे चल रहा है। तो बड़े फॉरेन इन्वेस्टर्स जो हैं वो china से पैसा निकालने में लगे हुए हैं। यही आप भारतीय शेयर बाज़ार को देखिए तो ये जो है नई बुलंदियों को रोज़ छू रहा है। कारण ये है कि यहाँ पे एफ I I's की या विदेशी निवेशकों की बहुत सारी खरीदारी हो रही है। तो china से जो पैसा निकल रहा है उसका बड़ा हिस्सा जो है भारत में आ रहा है। तो ये सारी चीज़ें जो है भारत के लिए अच्छी हैं। तो हमारा शेयर बाज़ार जो है इसी दौरान जो है चालीस हज़ार से साठ हज़ार हो गया है। यानी जिस जिस दौरान china का शेयर बाज़ार पंद्रह परसेंट नीचे गया है, उसी दौरान हमारा शेयर बाज़ार जो है वो पचास परसेंट जो है ऊपर चला गया है। तो ये इसीलिए हो रहा है क्योंकि अब जो है यहाँ पर इन्वेस्टमेंट हो रहा है और जो सरकार ने पीएलआई स्कीम के तहत कर रहा है वो भी जो है बहुत बढ़िया काम है, वो भी यहाँ इन्वेस्टमेंट बढ़ा रहा है। अब ये समस्याएँ तो china के सामने आ रही हैं, लेकिन अगर इन समस्याओं को जो है वो सॉल्व कर लेते हैं तो वो और भी बड़े बन के उभरेंगे। जैसे कि अगर इनकी पॉल्यूशन वाली समस्या समझ सुलझ जाती है और ग्रीन एनर्जी पे china आ जाता है तो आगे चल के और ताकतवर होंगे। जो एक्सेस बूम चल रहा था real estate में कि पब्लिक का एक मैडनेस चलता रहता है बीच बीच में कि प्रॉपर्टी खरीदना है प्रॉपर, वो भी जो है ठंडा हो जाएगा। और वन belt one road में जो चल रहा है वो देखने वाली बात है कि वहाँ पे कैसा क्या चलता है। तो समस्याएँ हैं, समस्याएँ अगर नहीं सुलझती तो समस्याएँ और बढ़ जाएँगी, china की इकोनॉमी के लिए और बड़ी प्रॉब्लम्स होंगी और उसके बाद जो है इनके बड़े प्रोजेक्ट जो है और ख़राब होंगे। लेकिन इनको अगर वो सॉल्व कर लेते हैं जैसे तैसे तो फिर जो है ये और ज़्यादा मजबूत हो जाएँगे। इस पर आप अपने विचार रखिए कमेंट में। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे हम। जय हिंद।